आप एक दिन में नहीं मरते आप धीरे धीरे मरते हैं उदान के बाहर निकलने से पहले कुछ ऐसी तांतरिक प्रक्रियाये हैं जिन से शरीर फिर से जीवित हो सकता है उनके भीतरी कपड़ों को जला दिया जाना चाहिए वरना वहां तमाम तरह की शक्तियां रहने लगती हैं नमस्काम सद्कुरू मेरे पिता के मृत्य के बाद भी मेरे पास उनके कई कपड़े हैं पर मुझे पता है कि कुछ परमपराओं के हिसाब से मृत्य के कपड़े नहीं रखने चाहिए तो मुझे क्या करना चाहिए जब आपका जन्म हुआ था आपका जन्म दिन क्या है? एक अगस्त एक अगस्त? ओँ आने वाला है आप एक दिन में पैदा नहीं हुए हालांकि आपका जन्म दिन तैह है आपको पैदा होने में नौ साड़े नौ महीने लगे है ना? हम? इसी तरह जब आप मरते हैं तो आप एक दिन में नहीं मरते आप धीरे धीरे मरते हैं मेडिकल रूप से मृत घोशित होने के बाद भी मृत्यू पूरी तरह से नहीं होती मुझे लगता है कि हमने इस बारे में बात की है हम? पांचों प्राण धीरे धीरे कदम दर कदम बाहर आते हैं भौतिक जीवन उर्जा जिसे आमतोर पर प्राण कहते हैं उसके पांच मूल रूप हैं दस हैं पर वो मुश्किल होगा तो हम पांच ही समझेंगे उन्हें कहते हैं समान, प्राण, उदान, अपान और व्यान मान लीजिए अगर एक डॉक्टर है जो किसी व्यक्ति को किसी पल में मृत घोशित करता है तो अगले 21 से 24 मिनट में समान बाहर निकलने लगेगा यानि शरीर में तापमान बनाए रखने के लिए समान जिम्मेदार है सबसे पहले शरीर ठंडा होने लगता है परमपरिक रूप से मृत्यों का पता लगाने के लिए नाक को छुआ जाता है अगर नाक ठंडी हो गई है तो वे समझ जाते हैं कि व्यक्ति मर चुका है वे आखें या दूसरी चीज़े नहीं देखते वे सिर्फ नाक को छुटे है नाक ठंडी है यानि व्यक्ति मर चुका है तो समान तब बाहर निकलता है 48 से 64 मिनिट के बीच प्राण निकल जाता है उसके बाद 6 से 12 घंटे में उदान निकलता है उदान के निकलने से पहले कुछ तांत्रिक प्रक्रियाओं से शरीर फिर से जीवित हो सकता है पर उदान निकलने के बाद एक बहुत सूक्ष्म मौका होता है पर वो प्रैक्टिकल नहीं है सिवाए उसके उदान के जाने के बाद शरीर फिर जीवित नहीं हो सकता अगला है अपान जो 8 से 18 घंटे के बीच बाहर निकल जाता है व्यान जिसकी प्रकृती सुरक्षित रखने की होती है वो उसके बाद बाहर निकलता है सामान्यम रित्यू हो तो ये 11 से 14 दिनों तक बाहर आता रहता है एक दिन शंकरन पिल्लई अलमारी में कुछ ढून रहे थे कुछ तेर बाद पत्नी ने आकर पूछा क्या कर रहे हो उन्होंने कहा नहीं कुछ नहीं मैं मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ पत्नी ने कहा क्या कह रहे हो कुछ नहीं मैं पिछले आधे घंटे से देख रही हूँ तुम हमारी शादी का प्रमान पत्र पढ़ रहे थे मैं एक्सपाइरी डेट ढूंड रहा हूँ। तो हाला कि मृत्यों की समाप्ति तिथी हो सकती है। पर व्यक्ति एक दिन में नहीं मरता। ये एक धीमी प्रक्रिया है। वाकई ये अभी हो रहा है। धीरे धीरे। योग से आप मृत्यू के मार्ग में रुकावट डाल सकते हैं, पर उसे रोक नहीं सकते। हाँ? दैने का भ्यास एक रुकावट है जिससे ये धीमा हो जाता है, पर रुखता नहीं है। तो आज आपके पुराने कपड़ों से हम आपका DNA ले सकते हैं। आपके जाने के बाद, सौ साल बाद हम आपका क्लोन बना सकते हैं। हाँ? हाँ या ना? आपको पता है? तो कम से कम आपकी भौतिकता आपके कपड़ों से जो ली जा सकती है, और हम आपको फिर से बना सकते हैं। कम से कम आप जैसा दिखने वाला व्यक्ति बना सकते हैं। हम शरीर बना सकते हैं, तो आप अभी भी हर जगा मौजूद हैं. जब योगी मरते हैं, तब उस कुटिया को जला देते हैं, जिसमें वे अकेले रहते थे. ऐसा करने का तरीका है. मैं नहीं बताऊंगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप यहां कॉटेज में आग लगा दें. तो वे हमेशा उस जोपड़ी को जला देते हैं, जिसमें वे रह रहे हैं, क्योंकि वे नहीं चाहते कि DNA का एक भी अणूँ वहां जीवित रहे, क्योंकि जब एक तरह से आपका शरीर मौजूद होगा, अगर उससे आपका शरीर फिर से बन सकता है, तो जाहिर है कि आपका शरीर मौजूद होता है, है ना? तो उस व्यक्ति द्वारा छुई गई हर चीज जलाई जाती है, सब साफ किया जाता है. इसी वज़ा से यही एक मुख्य कारण है कि आध्यात्मिक पत पर लोग अपनी भौतिक संपत्ती को इतना कम रखना चाहते हैं. अगर आप एक सन्यासी के कमरे में जाएंगे, तो आप देखेंगे तीन जोड़ी कपड़े अच्छे से रखे हुए होंगे, पानी पीने के लिए बस एक बरतन, खाने के लिए एक ठाली, और सोने के लिए सिर्फ एक चादर. एक भी अतिरिक्त वस्तु नहीं, क्योंकि वो संसार की कई चीजों को छुना नहीं चाहता, वो इसे कम से कम रखना चाहता है क्योंकि उसे पता है कि यदि वो अपने शरीर को चारों और फैलाएगा तो उसे इकठा करना और जाना बहुत कठिन होगा इसी लिए वो किसी भी तरह के शारिरिक संबंद नहीं बनाता है क्योंकि वो समझता है कि अगर उसका शरीर हर जगा होगा तो उसे एकठा करके जाना बहुत मुश्किल होगा जो लोग आपके शरीर से आए हैं वे भी समय आने पर आपके साथ नहीं जाना चाहते वे नहीं आएंगे वे कहेंगे I love you पर वे आएंगे नहीं तो मृत्य होने पर वो व्यक्ति जैसा था उस हिसाब से ये चीज़ें संभाली जानी चाहिए आज की दुनिया में जब लोगों ने तीन जन्मों के लिए परियाप्त कपड़े दस जन्मों के लिए परियाप्त जूते एक अठा कर लिए हैं तो वो सब जला देना सरासर बर्बादी होगी और वैसे भी उनके जीने का तरीका और शरीर छोड़ने का तरीका ऐसा होता है कि वे हमेशा इस धर्ती पर फिर से आते हैं सब जलाने का कोई मतलब नहीं है कम से कम जो चीजें शरीर से बहुत करीब से जुड़ी हुई हैं जैसे उनके भीतरी कपड़े और वैसी चीजें जला देनी चाहिए उन्हें जरूर जलाना चाहिए क्योंकि वरना वो जीव आसानी से आगे नहीं बढ़ पाएगा वो समझ नहीं पाएगा उसमें ये समझने का विवेक नहीं होगा कि उसे यहां होना चाहिए या वहां होना चाहिए वो तै नहीं कर पाता निर्णय लेने की ख्षमता नहीं होती क्योंकि विवेक नहीं होता शरीर छूटने के बाद प्राणी चीजों में फर्क नहीं कर पाता तो निर्णय नहीं होता बस प्रवृत्ती होती है यहां बहुत सी चीजे हैं जो शरीर की है वो उनके पास रहेगा खास कर पहले कुछ दिनों में तो अगर घर में बहुत सारे इस्तमाल किये गए कपड़े हैं जो कि पश्चिमी दुनिया में एक समस्या है क्योंकि कपड़े इस तरह के हैं और समाज के तौर तरीके ऐसे हैं कि हो सकता है कोई छे महीने वही जैकेट बिना धोय पहनता रहे आप उसका इस्तमाल करते हैं और वही लटका देते हैं क्योंकि वहाँ ठंड है और शायद आपको इतना पसिना नहीं आता इस्तमाल करके लटका देते हैं भारत में ऐसा संभव नहीं अगर किसी चीज का इस्तमाल होता है तो उसे धोया जाता है कपड़ों की प्रकृती वातावरण और सामाजिक तोर तरीके ऐसे हैं पर ये बदल रहा है क्योंकि ज्यादा तर लोग चीन में बने कपड़े पहन रहे हैं न कि भारत में बने कपड़े तो वे ऐसे कपड़ों का उप्योग कर रहे हैं स्वाभाविक रूप से उनका इस्तमाल करके उन्हें लटका देते हैं न कि धोते हैं इन बातों का ध्यान रखकर हर पहलू को संभाला गया था पर हम इसे बड़े पैमाने पर खो रहे हैं इन कपड़ों का बार-बार इस्तमाल करके लटका दिया जाता है तो आप प्रयोग कर सकते हैं वैसे आज कुत्ते मौजूद हैं अगर आप एक पुलीस का कुत्ता लाएं और यहां एक हजार जाकेट हो और आप उसे कहें कि जिम की जाकेट बताओ तो वो बता देगा हाँ, गॉड नहीं, बस डॉग तो जाहिर है आप वहाँ उस जाकेट में कई तरह से मौजूद हैं है ना? जिसे कुत्ता भी देख सकता है तो जब किसी व्यक्ति के जाने के बाद भी उसका शरीर कई रूपों में वहीं होता है तो कई तरह की ताकतें वहां रहने लगती हैं न केवल उस व्यक्ति की उरजाएं वहां होती हैं बलकि दूसरी कई प्रकार की शक्तियां भी आपका जैकेट एक तरह से खाली शरीर है और शरीर को खाली छोड़ना ठीक नहीं है तो या तो इसे तुरंत धो दीजिए भारत में सभी महेंगे कपड़ों को धो दिया जाता है पहले दस या ग्यारा दिनों में सभी कपड़ों को धोकर अलग-अलग जगा बांट दिया जाता है नकी एक ही जगा सारे कपड़े एक ही परिवार को नहीं दिये जाते आप ये पक्का करते हैं कि जैकेट यहां जाए पैंट वहां जाए ताकि सब कुछ इतना फैल जाए कि कोई भी महत्वपूर्ण उपस्थिती न हो या फिर शरीर के साथ जो भी कपड़ा गहरा जुड़ा था उसे जला दें इन में से एक काम ज़रूर करना चाहिए या तो आपको उन्हें पचास राजियों में देना चाहिए ताकि बुढ़ा व्यक्ति भ्रमित न रहे कि कहां जाना है या आपको उन्हें जला देना चाहिए